मुगल सामराज्य के मध्य में युद्ध का तूफान चल रहा था। अपनी बुद्धि मत्ता के लिए जाने जाने वाले समराथ अकबर ने इस खतरनाक समय से निपटने के लिए अपने निकट्तम सलाहकार बीरबल पर भरोसा किया। जैसे ही आस्म युद्ध की खबर शाही दर्बार तक पहुँची। हवा में तनाव फैल गया। बीरबल ने अपनी तीवर बुद्धी और रन्नीतिक सोच से स्थिती की गंभीरता को भामप लिया। अपनी आँखों में द्रिर संकल्प के साथ। उन्होंने रन्नीती बनाने के लिए अपने साथी सलाहकारों को इकठा किया। मानचित्र खोले गए। युद्ध योजनाओं पर बहस हुई और संभावनाओं पर विचार किया गया। बीरबल के शांत व्यवहार से उनके आसपास के लोगों में आत्म विश्वास छलक रहा था। जैसे ही बीरबल ने सैनिकों को अथक प्रशिक्षन दिया। दिन रात में बदल गए। उन्होंने न केवल युद्ध में बलकी एकता, अनुकुल अन्शीलता और त्वरित सोच के महत्व की भी शिक्षा दी। उनके शब्द गहराई से गूंचते थे जिससे सैनिकों को न केवल जीत के करने की प्रेरणा मिलती थी, जिनका वे प्रतिनिदित्व करते थे। तैयारियों के बीच, बीरबल अपने अध्ययन कक्ष में चले गए। उन्होंने युद्ध योजना के हर पहलू का विवरन देते हुए सावधानी पूर्वक एक रिपोर्ट तैयार की। रिपोर्ट मह उद्धिमत्ता से ओथ प्रोथ था, जो अकबर और उसके सेनापतियों को सपष्ट से परे देखने और रन्मीती के गहरे सार को समझने के लिए प्रेरित करता था। हिसाब किताब का दिन आ गया और बीरबल ने अपनी रिपोर्ट बादशा अकबर के सामने पेश की। अप जो सतह के नीचे छिपी रन्मीती की पर्तों को प्रदर्शित करती है। बीरबल की कुशागरता के प्रती अकबर की प्रशंसा और भी अधिक बढ़ गई। जैसे ही लड़ाय शुरू हुई। बीरबल की रन्मीतियां सटीकता के साथ सामने आने लगी। सैनिकों ने ऐसे युद्धा भयास किये जो न केवल उनके प्रशिक्षन को प्रदर्शित करते हैं। बलकी प्रत्येक चाल में की गई सावधानी पूर्वक योजना को भी प्रदर्शित करते हैं। युद्धा का मैदान एक कैनवास बन गया, जिस पर बीरबल की प्रतिभाने विप्रीत प जर्व का मिश्रन था, जो इस बात का प्रमान था कि नेत्रित्व कितना नुकसान पहुंचाता है। लेकिन बीरबल को पता था कि सीख जीत के साथ खत्म नहीं होगी। समराथ अकबर भी युद्ध के मैदान में बीरबल के साथ शामिल हो गए। उनकी निगाही कथिन संघ घर्ष में मिली जीत के अफशेशों पर टिकी हुई थी। बीरबल की रिपोर्ट ने उनका मार्ग दर्शन किया था, लेकिन अनुभव ने उन्हें और भी बहुत कुछ सिखाया था। अकबर बीरबल की और मुडे। उनकी आँखों में कृतग्यता और जिग्यासा जहलक रही थी। बीरबल अकबर ने शुरू किया। ये जीत सिर्फ आपके रणनी तिक दिमाग का नतीजा नहीं है। बलकि आपकी अनुकोलन और सीखने की क्षमता का भी परिनाम है। इस अनुभव से आपने क्या हासिल किया है। बीरबल की प्रतिक्रिया विनम्रता और अंतर द्रिष्टी से भरी थी। महाम हिम। जीत सिर्फ एक दुश्मन पर विजय पाने के बारे में नहीं है। ये खुद पर विजय पाने के बारे में है। किसी के डर। संदेह और सीमाओं पर ये हर चुनौती से सीखने और समझदार और मजबूत बनने के बारे में है। जैसे ही उनकी जीत की खबर फैली बीरबल ने दरबार और सैनिकों को संबोधित किया उन्होंने युद्ध के मैदान से सीखे गए सबक साजह किये तयारी की शक्ती एकता का मेहत्व और नई अंतरद्रिश्टी के लिए खुले रहने का मूलिय उनकी शब्द सुनने वाले सभी व्यक्तियों के रूप में प्रेरणा मिली बीरबल की रण्मीतिक प्रतिभाने न केवल मुगल सामराजय की जीत सुनिश्चित की थी इसने उन लोगों के मन और हरिदय को समरिध कर दिया था जिन्होंने इसे देखा था उनकी विरासत इतिहास में केवल एक फुटनोट के रूप में नहीं बलकी सीखने, सोचने और ग्यान के साथ नेत्रित्व करने की स्थाई शक्ति के प्रमान के रूप में खड़ी है, समय के हितिहास में वीर्बल का नाम प्रतिभा का पर्याय बन गया, उनकी कहानी उन सभी के लिए प्रेरणा का प्रतिक बन गयी, जिन्होंन इस पश्ट से परेश अपने देखने की हिम्मत की, उनके ग्यान की गूंच पीवियों तक गूंचती रही, ये याद दिलाती है कि सच्ची जीत सिर्फ जीत में नहीं, बल्कि विकास, समझ और सतत सीखने की यात्रा में नहित है.